यहाँ नमस्कार दोस्तों आज हम आप सबके सामने एक नई और श्रदी लेकर के आए हैं करी पत्ता और यह ऐसी और जो की हर जगह यानि कि किसी के घर के सामने भी बहुत ऐसली मिल जाती है और इसके फायदे आप सुनेंगे तो अनेकों हैं अगर आप इसको अकेली भी पता हो दोस्तों तो उसमें सबसे अच्छा काम करता है रतवंधी रोग के लिए के लिए बीटामिन और रामबान होता है अब जानते हैं आप सभी को पता है अगर साइंस पढ़ते हैं एन्वास को और यह और कि फोलिक एसिड को कंट्रॉल करता हैранक्व को यूरीन संबंधिक कोई भी प्रोब्लेम है उसमें इंफेक्शन होए या कुछ भी है तो या प्रेग्नेंसी के दौरान औरतों के लिए भी यह बहुत ही लावकारी सावित होता है इसमें जो तीसरी विटामिन पाई जाते है वो है विटामिन सी विटामिन सी वैसे तो हम कोई प्रतिरोधक जो है आपके बोडी की वह बहुत बढ़ जाती है और जब हमारे बॉड़ी के रोग प्रतिरोधक जंता बढ़ जाएगी दोस्तों तो कोई विटामिन सी की वजएन से की अपक्राहें आपको उरमेली लोग कहीं जाते हैं थोड़ा अगर पानी चेंज हुआ कहीं और का पानी पी लिया बिमार हो जाते हैं या धूप से ठंड में आ गए फटाफट बिमार हो गए क्यों क्योंकि उनकी बॉड़ी की रोग प्रतिरोधक छमता जो है वह कमजोर हो जाती है और यह सारी भरपाई कर देता है वि जड़ से खतम कर देती है और कुछ प्रोब्लेम है तो और इसके साथ साथ उसको स्मूथ और मुस्चराइजड यानि की हेल्दी बनाए रखती है स्कीन को सभी लोग चाहते हैं कि मैं बहुत सुंदर दीखूं और इसमें यह सहायक होता है वैसे तो खास करके औरतों को हम अगर कहीं भी खड़े होते हैं किसी सोसाइटी में खड़े होते हैं तो हम अंदर से कॉन्फिडेंट होते हैं हमें अच्छा लगता है हमें लोग सुनना भी चाहते हैं क्योंकि अगर हम अच्छे हैं ट्रैक्ट होते हैं लोग तो इसलिए हमारी हेल्दी रहना जरूरी है है हमारी स्कीन का और यह बिटामीन यानि की कड़ी पत्ते से मिल जाता है और हेर की प्रोब्लेम आज कल कोई भी ऐसा बंदा नहीं है अगर सिटी में आप रहते हैं खास करके मैट्रों सिटी वगरा में तो इतना पोल्यूशन बढ़ गया है दोस्तों कि आप बाहर निकलते है आपको एक और टॉपिक पर अगली भार मिलेंगे धन्यवाद